गुड इवनिंग हमारे Class-10 के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे आपका प्रोज का जो सातवां चैप्टर चल रहा है Glimpses of India में, इसका जो सेकंड पार्ट है Coorg का हिंदी एक्सप्लेनेशन देखेंगे, मींस हिंदी व्याख्या देखेंगे। आज हम लोग एक एक वर्ड की मीनिंग बताते हैं एकदम विस्तार से प्यारे बच्चों, इस चैप्टर के बारे में मींस इस सेकंड पार्ट के बारे में चर्चा करेंगे। और इसके पहली वाली क्लास में प्यारे बच्चों हम लोगों ने इसके first part ABakerFromGoa का हिंदी एक्सप्लेनेशन देखे थे। आज हम लोग इसका सेकेंड पार्ट चलेंगे, Coorg का हिंदी एक्सप्लेनेशन देखेंगे। और Coorg के हिंदी एक्सप्लेनेशन पे चलने से पहले एक बात बता देते हैं कि अभी तक आपका क्या क्या चीजें कंप्लीट हो चुकी हैं। अभी तक प्यारे बच्चे आपका जो है प्रोज का छह चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, ये आपका सातवां चैप्टर चल रहा है। और पोएट्री वाले सेक्शन में प्यारे बच्चे आपकी सात पोएम पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है और सप्लीमेंट्री रीडर में दो चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। यदि इसमें से आपका कहीं भी कुछ भी छोटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है UP Board Class-10 English new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी प्यारे बच्चे, उसमें सारी क्लासेस जैसे चली हुई है, अप्रैल से जैसे सारी क्लासेस चली हुई हैं, सारी क्लासेस शेड्यूल से लगी हुई हैं प्यारे बच्चे, आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। तो जल्दी से आज की टॉपिक से हम लोग जुड़ते हैं। आज हम लोग Coorg का हिंदी एक्सप्लेनेशन देखेंगे, ये आपका Glimpses of India का सेकंड पार्ट है। तो जल्दी से प्यारे बच्चे इसकी हिंदी एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। और इसके हिंदी एक्सप्लेनेशन पे चलने से पहले आपसे एक ही बात कहेंगे, यदि आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और Class-10 के सभी बच्चों में वीडियो को शेयर और करिएगा प्यारे बच्चों, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी से इसके चलते हैं, इसकी टेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग। और इसके टेक्स्ट पे चलने से पहले इसकी थोड़ा सा समरी जान जाओ, इसकी कहानी क्या है, कहानी जान जाओगे तो फिर उसके बाद जो है जब हम इस चैप्टर को पढ़ाएंगे, इस पार्ट को पढ़ाएंगे जो है आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो इसकी कहानी प्यारे बच्चे, एक Coorg एक स्थान का नाम है। इसकी समरी चलते हैं तो एक Coorg एक स्थान का नाम है। अब ये स्थान कहाँ है? साउथ मीन्स दक्षिण भारत में एक राज्य है कर्नाटक। कर्नाटक एक राज्य है, उसका एक सबसे छोटा जिला, सबसे छोटा जिला का नाम क्या है? Coorg है। और उस सबसे छोटे जिले के बारे में बताया गया है कि वहां पर कंडीशन क्या है, कैसे लोग रहते हैं, वहां के जो निवासी हैं वे कैसे हैं, वे कहां से आए थे, उन सारी चीज़ों के बारे में, वहां पहाड़ी है कि नहीं पहाड़ी है, और सारी हरकतों के बारे में मीन्स उस स्थान पे जो जो चीज़ें घटित होती थी सारी चीज़ों के बारे में प्यारे बच्चे इस चैप्टर के बारे में क्या, इस चैप्टर में क्या किया गया है बताया गया है, मीन्स इस Coorg वाले पार्ट में बताया गया है। तो हम लोग चैप्टर पे चलते हैं, मीन्स इस सेकेंड पार्ट टू का हिंदी एक्सप्लेनेशन देखते हैं, तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी कि क्या क्या चीजें उसके बारे में बताई गई थी। तो चलते हैं इसके टेक्स्ट पे चलते हैं। टेक्स्ट आप लोग अपनी किताब निकाल लीजिए, पेन निकाल लीजिए और रफ निकाल ली, रफ भी निकाल लीजिए, जिससे जो भी वर्ड मीनिंग आपको टफ लगे आप उसकी वर्ड मीनिंग लिखते चलिएगा, या फिर अपनी किताब में ही लिखते चलिएगा जो भी आपको वर्ड मीनिंग टफ लगे। तो यहां से शुरू करते हैं। Coorg is a coffee country famous for its rain forest and spices. अब ध्यान देना, Coorg is coffee country, Coorg कैसा है? एक काफी उगाने वाला देहात है, देहात क्षेत्र है। अब एक कंट्री में यहाँ देश नहीं होगा प्यारे बच्चे, यहाँ कंट्री में क्या हो जाएगा? देहात हो जाएगा। तो Coorg क्या है? एक काफी उगाने वाला देहात का क्षेत्र है।
फेमस फॉर इट्स, जो प्रसिद्ध है, फेमस फॉर इट्स जो प्रसिद्ध है, it's means अपने रेन फॉरेस्ट। अब प्यारे बच्चे आ गया है rain forest. Rain forest means होता है वर्षा वन, जो अपने वर्षा वनों के कारण प्रसिद्ध है, एंड स्पाइसेस और अपने मसालों के लिए प्रसिद्ध है। मीन्स जो अपने वर्षा वन और मसालों के लिए क्या है, प्रसिद्ध है। मीन्स Coorg जो क्षेत्र है, यह क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है, रेन फॉरेस्ट के लिए प्रसिद्ध है, मीन्स वर्षा वनों के लिए प्रसिद्ध है, एंड स्पाइसेस और मसालों के लिए प्रसिद्ध है। फिर से पूरी लाइन का अर्थ देखो, Coorg is a coffee country, Coorg, Coorg जो है एक कॉफी उगाने वाला देहात का क्षेत्र है। Famous for its rain forest and spices, जो अपनी वर्षा वनों और मसालों के लिए क्या है, प्रसिद्ध है। आगे देखते हैं प्यारे बच्चे आगे क्या दिया हुआ है। ये तो इसकी लाइन के बारे में एक लाइन बता दिया था इस चैप्टर के बारे में। अब चलते हैं इसके पहले टेस्ट पे चलते हैं। Midway between Mysore and the coastal town of Mangalore sits a piece of heaven that must have drifted from the kingdom of God. अब इस लाइन का अर्थ समझने की कोशिश करना। मिडवे, मिडवे मीन्स होता है बीच में, मिडवे मीन्स बीच में है, बिटवीन मैसूर, मैसूर और the coastal town, coastal means होता है तटी, तटी मीन्स समुद्र तटी, समुद्र तटी, तटी जो है टाउन मीन्स शहर, मंगलोर, यह किसके किसके बीच में है, यह किस मैसूर और समुद्र तटी मंगलोर के बीच में स्थित है। Sits a piece of heaven, यह जो है क्या स्थित है, सिट्स मीन्स स्थित है, a piece of heaven means एक स्वर्ग का टुकड़ा स्थित है। मीन्स Coorg को क्या कह दिया गया, एक स्वर्ग का टुकड़ा कह दिया गया है। तो वही कह रहा है, midway between Mysore and the coastal town of Mangalore sits a piece of heaven, means एक स्वर्ग का टुकड़ा जो है क्या है, स्थित है। किसके बीच में, मैसूर और समुद्र तटीय शहर मंगलोर के बीच में एक स-, एक जो है, एक क्या है, एक स्वर्ग का टुकड़ा स्थित है। That must have drifted, drift means प्यारे बच्चे होता है से बहा करके या उड़ा करके, जिसे अवश्य उड़ा करके लाया गया है from the kingdom of God means ईश्वर के राज्य से, जिसे अवश्य ही ईश्वर के राज्य से उड़ा करके लाया गया है। मीन्स की, किस, किसकी बात हो रही है, Coorg की बात हो रही है। फिर से इस लाइन को समझना, midway between Mysore and the coastal town of the Mangalore sits a piece of heaven that must have drifted from the kingdom of God. Means क्या हो जाएगा, मैसूर और समुद्र तटीय कस्बा मंगलोर के बीच बीच में स्थित एक स्वर्ग का टुकड़ा स्थित है, जो अवश्य ही कहाँ स्वर्ग के राज्य से क्या किया गया है, उड़ाकर लाया गया होगा। आगे चलते हैं। This land of rolling, rolling means प्यारे बच्चों क्या होता है, घुमावदार। This land of rolling hills, यह जो स्थान है रोलिंग हिल्स मीन्स घुमावदार पहाड़ियों का बना हुआ है। मीन्स यह स्थान कैसा है, घुमावदार, हिल्स मीन्स पहाड़ियां, यह स्थान घुमावदार पहाड़ियां की है। Is inhabited, inhabited means होता है निवास करना, जहां पर निवास करते हैं बाई अ प्राउड रेस, एक गर्वान्वित रेस मीन्स समुदाय या नस्ल, एक गौरवान्वित नस्ल निवास करती है। आप मार्टिया, मार्शियल, मार्शियल मीन्स होता है लड़ाके, लड़ाके की एक गौरवान्वित क्या जो है, अ, अ, क्या निवास करती है, नस्ल निवास करती है। फिर से देखो, यह एक घुमावदार पहाड़ी पर, यह इसकी जमीन घुमावदार पहाड़ी पर स्थित है। Is inhabited, जहां पर रहते हैं, जहां पर निवास करते हैं, by a proud race of martial men means गौरवान्वित, गौरवान्वित नस्ल की एक लड़ाकू आदमियों की जो है वहां पर नस्ल क्या करती है, निवास करती है। ब्यूटीफुल वुमेन, और कैसी स्त्रियां हैं, सुंदर स्त्रियां वहां निवास करती हैं। एंड वाइल्ड क्रिएचर्स, और जंगली जानवर वहां क्या करते हैं, निवास करते हैं। फिर से अब पूरे का अर्थ समझना। This land of rolling hills is inhabited by proud race of martial men, beautiful women and wild creatures. Means इस घुमावदार पहाड़ियों की धरती पर लड़ाक लड़ाके या लड़ाकू लोगों की नस्लें, सुंदर औरतें तथा जंगली जीव क्या करते हैं, निवास करते हैं। इसमें वर्ड मीनिंग समझ लेना। रोलिंग मीन्स होता है घुमावदार, हिल्स मीन्स पहाड़ियां, इनहेबिटेड मीन्स निवास करना, प्राउड मीन्स गौरवान्वित, रेस मीन्स, रेस मीन्स होता है नस्ल, मार्शियल मीन्स होता है लड़ाकू, मेन मीन्स व्यक्ति, ब्यूटीफुल मीन्स सुंदर, वुमेन मीन्स स्त्री, वाइल्ड मीन्स जंगली, क्रिएचर मीन्स प्राणी। आपकी वर्ड मीनिंग, सब कुछ वर्ड मीनिंग बताते चल रहे हैं, जो हाँ आपको टफ लगे आप उसे लिखते चलिएगा। तो प्यारे बच्चे ये हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या है। Coorg or Kodagu, Coorg or Kodagu means Coorg या Kodagu the smallest district of Karnataka, यह कर्नाटक का सबसे छोटा जिला है। स्मॉलेस्ट का यूज हुआ है प्यारे बच्चे, इसमें समझने की कोशिश करना। स्मॉलेस्ट सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग किया गया है और सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग तभी करते हैं जब एकदम छोटा होता है, ठीक है। एकदम छोटा मीन्स यहाँ स्मॉल दिया है तो स्मॉल का सबसे छोटा, ठीक है। तो Coorg आर कोडागू, Coorg या फिर इसे क्या और बोलते हैं, कोडागू भी बोलते हैं। Coorg को और क्या बोलते हैं, एक दूसरा नाम कोडागू। Coorg या Kodagu the smallest district means सबसे छोटा जिला है ऑफ कर्नाटका मीन्स कर्नाटक का। Coorg या कोडागू कर्नाटक का सबसे छोटा जिला है। Is home, यह घर है, टू एवरग्रीन, एवरग्रीन मीन्स होता है सदाबहार, सदाबहार रेन फॉरेस्ट मीन्स वर्षा के जंगलों का, यह घर है सदाबहार वर्षा के जंगलों का।
स्पाइसेस मीन्स मसालों का, coffee plantation, plantation means plantation means होता है बागान, काफी बागान का यह घर है। अब फिर से देखो, Coorg जो है सबसे छोटा कर्नाटक का जिला है और यह सदाबहार जंगली, सदाबहार वर्षा के वनों का, मसालों का और काफी बागानों का क्या है, घर है। आगे देखते हैं evergreen rain forest. Evergreen means होता है सदाबहार, रेन फॉरेस्ट मीन्स होता है वर्षा के जंगल, सदाबहार वर्षा के जंगल। कवर मीन्स ढके हुए हैं, thirty percent of the district means जिले को तीस परसेंट मीन्स जिले के तीस परसेंट के तीस परसेंट को सदाबहार जो है वर्षा के जंगल क्या किए हुए हैं, कवर किए हुए हैं, मीन्स ढके हुए हैं। अर्थात Coorg जिले में जो थर्टी परसेंट क्या है, सदाबहार जो है वर्षा के जंगल हैं। तो यही है evergreen rain forest cover means सदाबहार वर्षा के जंगल ढके हुए हैं thirty percent of the district means जिले के तीस परसेंट भाग को, जिले की तीस परसेंट भाग को जो है सदाबहार रेन फॉरेस्ट क्या किए हुए हैं, ढके हुए हैं। ड्यूरिंग दी मानसून, मानसून के दौरान, ड्यूरिंग मीन्स होता है के दौरान, मानसून के दौरान it pours enough to keep many visitors away. It pours यह उड़ेल देता है, पोर मीन्स होता है उड़ेलना, यह उड़ेल देता है, इनफ मीन्स पर्याप्त मात्रा में, यह मानसून के मौसम में पर्याप्त मात्रा में उड़ेल देता है। अब उड़ेलता क्या होगा, पानी उड़ेलता होगा ना, मानसून के मौसम में बारिश ही होगी ना, और क्या होगा, ठीक है। अब इतने जंगल हैं तो जाहिर सी बात है बारिश तो अधिक होगी ही। It pours enough to keep many visitors away, यह इतना मानसून के समय पानी उड़ेल देता है कि जिससे बहुत सारे विजिटर मीन्स आगंतुक क्या रहते हैं, कीप कीप अवे मीन्स दूर रहते हैं, जिससे जो है मानसून के समय बहुत सारे आगंतुक इससे दूर रहते हैं, अर्थात यहाँ पर्यटक के रूप में यहाँ पर आते नहीं हैं। ठीक है, तो सिंपल सी बात हो गई, मानसून के दौरान वर्षा की जो है वर्षा इतनी अधिक होती है कि जो है जिससे बहुत से पर्यटक क्या रहते हैं, यहाँ से दूर रहते हैं, मीन्स इस स्थान से दूर रहते हैं, अर्थात इस स्थान पे नहीं आते हैं। द सीजन ऑफ जॉय, जो खुशियां का मौसम होता था, कमेंसेस में शुरू होना, कमेंसेस में तो कमेंसेस मीन्स होता है शुरू होना, जो खुशियों का आनंद का जो ऋतु होता था वह शुरू होता था फ्रॉम सितंबर में सितंबर से, सितंबर से जो है आनंद का समय शुरू होता था एंड कंटिन्यूज टिल मार्च, और कब तक यह बना रहता था, मार्च तक जारी रहता है। यहाँ जो खुशियों का समय है अर्थात जो आनंद का समय शुरू होता है वह सितंबर से शुरू होता है एंड कंटिन्यूज टिल मार्च, और मार्च तक क्या करता है, लगातार चलता रहता है। अर्थात जो है यहाँ पर लोग कब आते हैं, ट्रेवल यहाँ पर कब करते हैं, सितंबर से लेकर के मार्च तक यहाँ पर लोग जो है बाहरी लोग आते रहते हैं।
उसके पहले मानसून के सीजन में इसलिए नहीं आते हैं क्योंकि बहुत अधिक वर्षा होती है, इसलिए मानसून के सीजन में नहीं आते हैं। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गया आपका जो है पहला पैराग्राफ हो गया। अब हम लोग चलते हैं चलते हैं सेकंड पैराग्राफ में, देखते हैं सेकंड पैराग्राफ क्या है। और सेकंड पैराग्राफ पे चलने से पहले एक ही बात कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर लेंगे और Class-10 के सभी बच्चों में वीडियो शेयर कर देंगे। आगे चलते हैं और आप लोग वर्ड मीनिंग लिखते चलिएगा, आपको एक एक वर्ड की मीनिंग बताते हुए चल रहे हैं तो इसलिए आप लोग वर्ड मीनिंग लिखते चलिएगा जिससे आपको अर्थ निकालने में कोई समस्या ना हो। आगे चलते हैं, the weather is perfect with some showers thrown in for good measure. ध्यान देना, अब हम बात कर रहे हैं दिसंबर जो है कब से लेकर के, सितंबर से लेकर के मार्च तक की हम बात कर रहे हैं, सितंबर से लेकर के मार्च तक की बात हम कर रहे हैं। और यहाँ पर तब उस दौरान मौसम कैसे रहते हैं जल्दी से उसे देखो। The weather is perfect means मौसम अच्छा होता है, विथ सम शावर्स कुछ बारिशें होती रहती हैं, thrown in for good measure means अच्छी मात्रा में, अच्छी मात्रा मीन्स ज़्यादा बारिश नहीं होती है, मीन्स पर्याप्त मात्रा में वर्षा होने के कारण मौसम कैसा होता है, बहुत अच्छा होता है। अब पर्याप्त मात्रा में जो है क्योंकि इस सीजन में ज़्यादा बारिश नहीं होती है तो इसलिए दिया है thrown in for good measure means अच्छी मात्रा में, अच्छी मात्रा में बारिश होने के कारण यहाँ का मौसम कैसा होता है, बहुत बेहतर होता है, मीन्स बहुत अच्छा होता है। वही है the weather is a perfect, मौसम बहुत अच्छा होता है, विथ सम शावर्स मीन्स कुछ बारिश होने के कारण, कुछ बौछार होने के कारण, thrown in for good measure means अच्छी मात्रा में, अच्छी मात्रा में कुछ बारिश होने के कारण यहाँ का मौसम बहुत अच्छा होता है। The air breathes, air breathes of invigorating, invigorating coffee. आप ध्यान देना, the air breathes, breathes means क्या होता है प्यारे बच्चे, ब्रीथेस मीन्स होता है महक होती है, महक होना, ठीक है। दी एयर ब्रीथेस मीन्स हवा में महक होती है, of invigorating coffee, invigorating means होता है प्यारे बच्चे, इनविगोरेटिंग मीन्स होता है ताजगी प्रदान करने वाली, हवा हवा में ताजगी प्रदान करने वाली क्या होती है, महक होती है। और किसकी जो है महक, कॉफी की, दिया है लास्ट में कॉफी ना, तो हवा में ताजगी प्रदान करने वाली कॉफी की क्या होती है, महक होती है। जैसा कि हमने शुरुआत में बताया था, Coorg is a coffee country, Coorg एक जो है कॉफी जो है कॉफी वाला क्षेत्र है, मीन्स कॉफी उगाने वाला देहात का क्षेत्र है। शुरुआत में लाइन यूज किया गया था Coorg is coffee country, तो इसीलिए कह रहा है द एयर ब्रीथेस मीन्स हवा में महक होती है। एक एक वर्ड की मीनिंग बताती चल रहे हैं प्यारे बच्चों। ये चैप्टर ए वाला स्टेंजा आपका जो है, ये पैराग्राफ है जो जो सेकंड पार्ट है, थोड़ा थोड़ा सा इसमें अच्छी अच्छी वर्ड मीनिंग दिया है, मीन्स इसलिए आप समझते चलेंगे तभी इस, इस चैप्टर को समझ पाएंगे, नहीं तो जरा से गड़बड़ाए तो चैप्टर गड़बड़ा जाएगा। तो फिर से समझो, The air breathes means हवा में महक होती है। ऑफ इनगोरेटिंग कॉफी, इनगोरेटिंग मीन्स होता है ताजगी प्रदान करने वाली, कॉफी मीन्स कॉफी की, हवा में ताजगी प्रदान करने वाली कॉफी की क्या होती है, महक होती है। काफी स्टेट्स, स्टेट मीन्स होता है यहाँ पर प्यारे बच्चों होगा जमीन, काफी की जमीन। And colonial bungalows, colonial means होता है उपनिवेशी, कॉलोनियल मीन्स होता है उपनिवेशी, बंगलोज मीन्स बंगला, मीन्स काफी का क्षेत्र और जो है कॉलोनियल बंगलोज मीन्स उपनिवेशी बंगला। स्टैंड मीन्स वहां थे, टक्ड मीन्स, टक्ड मीन्स होता है सिंपल सी बात है नीचे दबा हुआ होना, टक्ड मीन्स नीचे दबे हुए थे, अंडर ट्रीज मीन्स पेड़ों के नीचे, कैनोपीज उनके छांव वाले भाग मीन्स पेड़ों के जड़ को छोड़ करके ऊपर जो उसकी टहनियाँ होती हैं उसे कहते हैं कैनोपी बोलते हैं। जो ऊपर की टहनियाँ होती हैं चारों तरफ छेके नहीं होती हैं ऊपर की टहनियाँ, उसकी इतनी ज़्यादा शाखाएं निकल जाती हैं तो पूरी छेकी नहीं रहती हैं, तो उसी की बात करा है canopy. Canopy in prime corner means, prime corner means अच्छे स्थान पर, प्राइम कॉर्नर मीन्स सबसे अच्छे स्थान पर। तो फिर से इसे समझो, ये बहुत टेक्निकल जो है लाइन है। काफ़ी स्टेट्स मीन्स काफ़ी की ज़मीनें, एंड कॉलोनियल बंगलोज और कॉलोनी के जो है कॉलोनी के अर्थात उपनिवेशी बंगला, स्टैंड मीन्स वहां पर रहते थे, टक्ड मीन्स जो है तो सिंपल सी बात हो, होता है, टग मीन्स होता है नीचे दबे दबे हुए थे, थे दबे हुए होते थे। Of under the tree, tree canopy means पेड़ों के ऊपर के झुंड के नीचे वे दबे हुए थे, थे। इन प्राइम कॉर्नर्स मीन्स अच्छे स्थानों पर, अच्छे स्थानों पर। तो सिंपल सी बात हो गई, काफी स्टेट उपनिवेशी बंगले पेड़ों के छतरी के नीचे एकांत में क्या होते थे, सिमटे पड़े हुए होते थे। आगे चलते हैं। The fiercely independent people, fierce, fiercely means होता है अत्यधिक, फियर्सली मीन्स होता है अत्यधिक, इंडिपेंडेंट मीन्स होता है स्वतंत्र, पीपुल मीन्स लोग, ऑफ Coorg मीन्स Coorg के, Coorg के अत्यधिक स्वतंत्र लोग, आर पॉसिबली ऑफ ग्रीक, संभवतः वे ग्रीक के थे, are Arabic descent means Arabic के पूर्वज थे। मीन्स इनके पूर्वज, पूर्वज संभवतः कहाँ के थे, ग्रीक या अरब के इनके पूर्वज संभवतः थे। मीन्स Coorg के अत्यधिक स्वतंत्र लोग संभवतः यूनानी अथवा अरबी वंशज थे, ग्रीक और अरेबिक, ठीक है, अरबिक मीन्स अरबी वंशज और ग्रीक मीन्स यूनानी, यूनानी या फिर अरबी वंशज हैं। अब यहाँ ग्रीक के लोगों की बात कर रहा है, वही कर रहा है the fiercely independent people, fiercely means होता है अत्यधिक, इंडिपेंडेंट मीन्स स्वतंत्र, पीपल मीन्स लोग, आप Coorg मीन्स Coorg के, Coorg के अत्यधिक स्वतंत्र लोग, आर पॉसिबली मीन्स संभवतः, ऑफ ग्रीक मीन्स यूनानी थे, आर अरबिक डिसेंट, डिसेंडेंट क्या है, डिसेंट मीन्स या फिर अरबी वंशज के हैं।
आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, आगे देखते हैं। एज वन स्टोरी, जैसे कि एक कहानी है, a part of Alexander's army, जैसे कि एक कहानी है अलेक्जेंडर की आर्मी की, अलेक्जेंडर की आर्मी की, moved south along the coast, means दक्षिण के तटीय भागों से क्या कर रहा था, गुजर रहा था। एंड सेटल्ड here, और यहीं पर रुक गया। When return become impractical, जब जो है वापस होना अव्यवहारिक हो गया तो यहीं पर वो लोग क्या कर गए, सेटल के हो गए, मीन्स रुक गए। फिर से इसे देखना, as one story goes on, जैसे कि एक कहानी चलती है, कहानी क्या कहा जा, कही जाती है, a part of Alexander's army, Alexander की आर्मी का एक भाग, moved south along the coast, means दक्षिण के तटों से गुजर रहा था, एंड सेटल्ड here, और यहीं पर रुक गया। When return become impractical, जब वापस होना क्या हो गया, अव्यवहारिक हो गया। जब वापस होना जो है दक्षिण से जो है वापस होना अव्यवहारिक हो गया तो वे लोग यहीं पर क्या कर गए, रुक गए। These people married, ये लोग यहीं पर शादी कर लिए, एमंग्स the locals means इन्हीं सामान्य लोगों से, इन्हीं सामान्य लोगों से इन्होंने क्या कर लिया, शादी कर लिया। तो ये दीज क्या है, एक मिनट, these people married, ये लोग शादी कर लिए, एमंग the locals means इन्हीं सामान्य लोगों में इन्होंने शादी कर लिया। And their culture is apparent, और उनकी सभ्यता संस्कृत स्पष्ट रूप से दिख रही थी। In the martial traditions, martial means लड़ाकू, ट्रेडिशन मीन्स परंपरा, उनकी जो है उनकी संस्कृत सभ्यती लड़ाकू परंपरा के रूप में दिख रही थी। मैरिज, उन्होंने शादी किया। रिलीजियस राइट्स, रिलीजियस मीन्स होता है धार्मिक, राइट्स मीन्स होता है रीति रिवाज, उन्होंने धार्मिक रीति रिवाज को अपना लिया। आगे चलते हैं, which are distinct, जो बिल्कुल अलग था, from Hindu mainstream means Hindu की मुख्य धारा से, जो हिंदू की मुख्य धारा से क्या था, बिल्कुल अलग था। मीन्स जो अलेक्जेंडर की सेना यहाँ पर रही वह यहीं पर निवास कर गई, यहाँ के लोगों से शादी कर लिया, और उसके बाद शादी करने के बाद जो वो लोग अलेक्जेंडर की सेना, आपको पता है कि लड़ाकू सेना थी, तो इन्हों इनका प्रभाव जो है लड़ाकू प्रभाव यहाँ पर दिखाई दिया देने लगा। मैरिजेज, उन्होंने शादी यहीं पर किए थे। Religious right, religious rights means उनके धार्मिक जो है उसी प्रकार से संस्कृत सभ्यता हो गई। Is apparent, जो पूरी तरह से दिख रही थी, ठीक है, distinct from the Hindu mainstream, लेकिन यह जो है हिंदू की मुख्य धारा से क्या थी, बिल्कुल अलग थी। सिंपल सी बात हो गई। इन लोगों ने स्थानीय लोगों से विवाह कर लिए और उनकी संस्कृत जो स्पष्ट रूप से लड़ाका परंपराओं, शादी और धार्मिक रिवाजों वाली थी, जो हिंदू मुख्यधारा से क्या थी, बिल्कुल अलग थी। आगे देखते हैं, ये तो पहली कहानी हो गई यहाँ के लोगों के बारे में। अब दूसरी कहानी क्या है, जल्दी से दूसरी कहानी देखते हैं।
The theory of अरब, ये तो हो गई कहाँ की कहानी, ग्रीक की कहानी हो गई। अब अरब की कहानी क्या है, कैसे हमें पता कि यहाँ के लोग अरब के निवासी हैं। दी थियरी ऑफ अरब, जो कहानी है, जो थियरी है अरब की, ओरिजिन ड्राज, जो अरब की उत्पत्ति की कहानी है, draws support from the long black coat, वह इस तरह से सपोर्ट करती है कि long black coat with an embroidered waist belt worn by the Kodavus. ध्यान देना, this theory of Arab origin, Arab की उत्पत्ति की जो सिद्धांत थे, सपोर्ट में सहारा मिलता था from the long black coat, जो ये लोग लंबा काला कोट पहनते थे, with an embroidered waist belt, जिसपे कढ़ाई किया हुआ, एम्ब्रॉयडर्ड मीन्स होता है कढ़ाई किया हुआ, जिसपे कढ़ाई किया हुआ वेस्ट बेल्ट मीन्स कमरबंद पहने हुए होते थे, ओन बाई कोदावीज मीन्स कोदाइयों कोदाइयों को द्वारा क्या किया जाता था, पहना जाता था। मीन्स ये लोग जो काले कलर का एक कोट पहनते थे और उस पे जो, जो कमरबंद जो पहनते थे वह एक कढ़ाई किया हुआ कमरबंद पहनते थे। तो इससे पता चलता है नोन एज कुपिया, इसे क्या कहते हैं, कुपिया नाम से क्या किया जाता था, जाना जाता था। It resembles, यह प्रतीत होता था, दी कुफिया, कुफिया के समान यह प्रतीत होता था, own by the Arabs and the Kurds, जो किसके द्वारा पहना जाता था, अरब और कुर्द के द्वारा पहना जाता था। जो अरब और कुर्द के द्वारा पहना जाता था, तो इसलिए ये लोग भी उसी तरह से कपड़े पहनते थे, तो इसलिए मान लिया गया कि इनकी ओरिजिन कहाँ से हुई है, अरब से हुई है। सिंपल सी बात इसमें है प्यारे बच्चे, कोडायू लोगो, कोडायू लोगों द्वारा पहने जाने वाले कमरबंद के साथ जो कुपिया के नाम से जाना जाता है, अरबियों एवं कुर्गों द्वारा पहने जाने वाली कुपिया जैसे होते हैं, जो इस सिद्धांत की पुष्टि करते हैं कि उनका स्रोत क्या है, वे कहाँ से जो है पैदा हुए हैं, अर्थात उनका स्रोत क्या है, अरब है। ये है, ये लाइन फिर से देख लेना, अभी नहीं समझ में आएगा फिर से देखना प्यारे बच्चे। दी थियरी ऑफ अरब, जो अरब की कहानी है, origin draws support from the long black coat with an embroidered waist belt, वह कहानी इस प्रकार से सपोर्ट करती है क्योंकि ये लोग जो है कोडाइविज लोग क्या पहनते थे, कढ़ाई किया हुआ वेस्ट बेल्ट मीन्स कमरबंद के साथ एक काली लंबी कोट पहनते थे, नोन एज कुपिया, जिसे कुपिया नाम से जाना जाता था। It resembles, यह प्रतीत होता था, दी कुफिया, कुफिया के समान यह प्रतीत होता था, owned by Arabs and Kurds, जो अरब और कुर्द के द्वारा क्या किया जाता था, पहना जाता था। जो अरब और कुर्द के द्वारा इस प्रकार से जो है पहना जाता था, देखो यही ब्लैक कलर के पहने हुए होते थे, ब्लैक कलर के ऊपर से लेकर के नीचे तक पहने हुए होते थे। इसी प्रकार से ब्लैक कलर के कौन पहनता था, अरब और कुर्द के लोग पहनते थे, और ये लोग भी इसी तरह से पहन रहे थे, इसलिए माना जा रहा था कि इनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, अरब से हुई है।
एक तो कहानी हो गई अलेक्जेंडर वाली, अलेक्जेंडर से पता चला कि इनकी उत्पत्ति ग्रीक से हुई है। और दूसरी कहानी हो गई एक कपड़े के माध्यम से, काला कपड़ा ऊपर से बीच में कमरबंद, काला कपड़ा ऊपर बीच में से कमरबंद वहाँ के लोग पहनते थे, इसलिए जो है, और ऐसा ही लोग जो है अरब के भी लोग पहनते हैं, तो इसलिए इनकी दूसरी कहानी मान्यता मिल गई कि इनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, अरब से इनकी उत्पत्ति हुई है। तो प्यारे बच्चों उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, आप इसकी वर्ड मीनिंग तैयार करते चलेंगे तभी आपको क्लियर होगा, क्योंकि ये वाला पार्ट इसका थोड़ा सा टफ है, तो इसलिए अगर आप अच्छे से वर्ड मीनिंग पढ़ते हुए चलेंगे तब आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी प्यारे बच्चों, क्योंकि इसमें बहुत सारी वर्ड मीनिंग आपको फंसने वाली है। ये वाला पार्ट थोड़ा सा टफ है, ये वाला पार्ट आपको हम पहले ही बता दिए थोड़ा सा टफ है, तो इसलिए आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इसे थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ना है प्यारे बच्चे। तो आगे चलते हैं हम लोग, आगे तीसरे स्टंजा में आ जाते हैं, तीसरे पैराग्राफ में चलते हैं। कुर्गीज होम्स, कुर्गी घर, have a tradition of hospitality means Coorgi के घरों में एक ट्रेडिशन थी, परंपरा थी। हॉस्पिटैलिटी मीन्स सम्मान करने की, हॉस्पिटैलिटी मीन्स होता है आदर सत्कार करने की या मेहमान मेहमान नवाजी करने की। Means Coorgis homes have a tradition, Coorgi Coorgi के घरों के लोगों की एक परंपरा थी ऑफ हॉस्पिटैलिटी मीन्स लोगों की मेहमानवाजी अर्थात जो है आदर सत्कार करने की एक परंपरा थी, अर्थात उनके घर जो भी चला जाता था उसका वह बड़े आदर सत्कार से क्या करते थे, मेहमान नवाजी करते थे। आगे है and they are more than willing, और वे अत्यधिक इच्छा रखते थे टू रिकाउंट, रिकाउंट मीन्स सुनाने में, वे सुनाने में अत्यधिक इच्छा रखते थे टू न्यूमरस टेल मीन्स विभिन्न प्रकार की कहानियां, असंख्य कहानियां सुनाने की, ऑफ वेलर, वेलर मीन्स होता है वीरता की, वीरता की असंख्य कहानियों की सुनाने की वे इच्छा रखते थे। रिलेटेड टू their sons, जो उनके पुत्रों से संबंधित होती थी, एंड फादर्स, और उनके पिताओं से संबंधित होती थी। मीन्स एक Coorg लोग अपने बेटे एवं पिताओं से संबंधित बहादुरियों की कहानियों को सुनाने की बहुत ज़्यादा क्या रखते हैं, इच्छा रखते हैं। फिर से देख लो, they are more than willing, वे अत्यधिक इच्छा रखते हैं टू रिकाउंट मीन्स सुनाने की, न्यूमरस टेल्स मीन्स असंख्य कहानियां, ऑफ वेलोर मीन्स वीरता की, related to sons and fathers, जो उनके पिता और पुत्रों से संबंधित होती थी होती है। मीन्स वे अपने बेटे एवं पिताओं से संबंधित बहादुरी की कहानियों को सुनाने की बहुत ज़्यादा इच्छा रखते हैं। दी Coorg रेजिमेंट, Coorg की जो रेजिमेंट थी, रेजिमेंट मीन्स होता है सैन्य दल, जो Coorg की सैन्य दल थी, रेजिमेंट थी, is one of the most decorated in the Indian army. जो Coorg की रेजिमेंट है यह मोस्ट डेकोरेटेड, अत्यधिक सुसज्जित है, अत्यधिक सुसज्जित है in the Indian army means भारतीय आर्मी में। भारतीय आर्मी में एक Coorg रेजिमेंट जो है भारतीय सेना में सर्वाधिक क्या है, सुसज्जित है। आगे चलते हैं।
And the first chief of the Indian army, और भारतीय सेना का पहला जनरल, पहला जनरल कौन था? जनरल करियप्पा। भारतीय सेना का पहला जनरल करियप्पा वाज अ कुर्गी, एक कुर्गी था। मीन्स भारतीय सेना का पहला जनरल करियप्पा एक कुर्गी था। वही दिए हुए हैं, क्या दिए हुए हैं आगे क्या है? And the chief, first chief of Indian army means भारतीय सेना का पहला जनरल करियप्पा था। वाज अ कुर्गी, वह क्या था? एक जो है कुर्गी था। आगे चलते हैं प्यारे बच्चों, आगे देखते हैं। इवन now, यहां तक Kodavus are the only one in Indian permitted to carry fire arms without a licence. आप ध्यान देना, यहां तक कि भी, यहां तक इवन now means आज जो है, आज भी केवल जो है Kodavus means Kodagu, Kodagu are the only people means केवल एकमात्र लोग होते हैं, केवल ऐसे लोग होते हैं इन इंडिया मीन्स भारत में, परमिटेड जिसे जो है अनुमति मिली है, टू कैरी मीन्स रखने की, fire arms, fire arm means होता है हथियार, जिसे हथियार रखने की अनुमति मिली है विदाउट लाइसेंस मीन्स बिना लाइसेंस के, जिसे बिना लाइसेंस के हथियार रखने की इजाजत मिली है। एंड इवन now, और आज भी कोदायूज मीन्स कोदायू को आर दी ओनली पीपुल, केवल ऐसे लोग हैं इंडिया मीन्स भारत में, परमिटेड जिन्हें अनुमति मिली है to carry fire arms means fire arm को रखने की, हथियार को रखने की, विदाउट लाइसेंस मीन्स बिना लाइसेंस की। मीन्स कोदायू ही एक ऐसे लोग हैं भारत में जिसे बिना लाइसेंस की जो है, बिना लाइसेंस की इन्हें हथियार रखने की अनुमति मिली हुई है। सिंपल सी बात समझ लो, कितने लड़ाके लोग हैं, इन्हें बिना जो है अनुमति के सरकार से, क्योंकि आपको अगर कोई हथियार लेना है तो आपको सरकार से पहले अनुमति लेनी होती है, तब उसके बाद जो है आपको हथियार मिलता है। लेकिन कुदायू लोग जो Coorg के लोग हैं, इन्हें बिना लाइसेंस के क्या मिल जाते हैं? हथियार मिल जाते हैं। आगे चलते हैं प्यारे बच्चों, आगे देखते हैं। दी रिवर, रिवर मीन्स होता है नदी, दी रिवर कावेरी, यहाँ पर नदी कौन सी है? कावेरी नदी। ऑप्टेन्स, ऑप्टेन्स मीन्स होता है प्राप्त होता है, कावेरी नदी को प्राप्त होता है। इट्स वाटर मीन्स इसके पानी, मीन्स इसका पानी, कावेरी नदी को इसका पानी प्राप्त होता है। फ्रॉम the hills means पहाड़ियों से, एंड फॉरेस्ट ऑफ Coorg, और Coorg के जंगलों से। मीन्स जो कावेरी नदी है अपना पानी कहाँ से प्राप्त करती है? पहाड़ियों से प्राप्त करती है, एंड फॉरेस्ट ऑफ Coorg, और Coorg के जंगलों से प्राप्त करती है। सिंपल सी बात है, कावेरी नदी, नदी को इसका पानी Coorg की पहाड़ियों और जंगलों से क्या होता है? प्राप्त होता है। महासीर, अब आगे देखना, mahseer a large fish water fish, महासीर क्या है? एक बड़ी लार्ज मीन्स एक विशाल fresh, fresh water fish means ताजी पानी के क्या है, ताजी पानी, ताजी पानी की एक मछली है। मीन्स महासीर क्या है? एक ताजे पानी की एक विशाल मछली है। एबाउंड, एबाउंड मीन्स होता है प्यारे बच्चे अत्यधिक मात्रा में, एबाउंड मीन्स होता है अत्यधिक मात्रा में। एबाउंड इन these waters, इन पानियों में पाई जाती है। मीन्स महासीर मछली इस पानी में काफी संख्या में पाई जाती है। एबाउंड मीन्स होता है अधिक मात्रा में। तो इस जो है ताजे पानी की महास, इस ताजे पानी की जो है नदी में महासीर मछली क्या होती है, अत्यधिक मात्रा में क्या की जाती है, पाई जाती है। किंगफिशर्स, किंगफिशर एक पक्षी का नाम है। किंगफिशर डाइव गोता लगाता है फॉर their catch, उन्हें पकड़ने के लिए, उनका शिकार करने के लिए कौन गोता लगाता है? किंगफिशर जो है पक्षी उनका गोता गोता लगाता है पानी में। वाइल्ड स्क्वायरल्स, जबकि जो है गिलहरियां, एंड लंगूर्स और langur drop partially eaten fruit, वे नीचे गिराते हैं खाए हुए भोजन को। फ्रूट मीन्स फल, खाए हुए फल को वे नीचे गिराते हैं। कौन गिराता है? स्क्वायरल मीन्स गिलहरियां, लंगूर मीन्स ये जो है एक बानर की प्रजाति है, तो लंगूर गिराते हैं, ड्रॉप मीन्स गिराते हैं, पार्शली मीन्स आधा अधूरे, पार्शली मीन्स पूरा पूरा नहीं, आधे अधूरे, आधे अधूरे, ईटन मीन्स खाए हुए, फुल फ्रूट मीन्स फल को, आधे अधूरे खाए हुए फल को गिलहरियां और लंगूर क्या करते हैं, गिराते हैं। कहाँ गिरा रहे हैं? पानी में। फॉर the mischief में शरारत के लिए, of enjoying the splash, splash means प्यारे बच्चों होता है छपछपाना। जो पानी में जब गिरता है फल तो जब छपछपाहट की आवाज़ होती है उसका आनंद लेने के लिए एक गिलहरी और लंगूर क्या करते हैं, आधे अधूरे फल क्या करते हैं, गिराते हैं। एंड रिपल, रिपल मीन्स एक तरंग जो उठती है, लहर जो उठती है, तरंग उठना मीन्स जब वे फल को गिराएंगे तो एक पानी की धारा ऊपर उठी गई ना, वही कह रहे हैं कि उसका आनंद लेने के लिए तरंग और जो है पानी में छपछपाने की आवाज़ का आनंद लेने के लिए effect in the clear water, उस एकदम स्पष्ट पानी में, एकदम साफ सुथरे पानी में जो है वे छपछपाहट की आवाज़ और तरंग की आवाज़ लेने के लिए, सुनने के लिए अपने आधे अधूरे खाए हुए फल को कौन गिराता है? गिलहरियां और लंगूर क्या करते हैं, उस पानी में गिराते हैं। सिंपल सी बात है प्यारे बच्चों, गिलहरियां और लंगूर आधे खाए हुए फल को साफ पानी में पानी की आवाज़ और लहरों के चलने का आनंद लेने के लिए उसे क्या करते हैं, गिराते हैं, अर्थात फेंकते हैं। एलिफेंट्स इंजॉय, हाथियां क्या करती हैं, इंजॉय करती हैं, हाथियां इंजॉय करती हैं बीइंग बाथड मीन्स स्नान करने में, मीन्स हाथियां वहां पर स्नान करने में क्या करती हैं, इंजॉय करती हैं, मीन्स वहां पर नहा करके इंजॉय करती हैं, मीन्स खुशियां मनाती हैं। ठीक है, आगे देखते हैं और कैसे। एंड स्क्रब्ड, स्क्रब्ड मीन्स होता है रगड़ना, स्क्रब मीन्स होता है रगड़ना।
And scrubbed in the river, और नदी में स्क्रब मीन्स रगड़ने से, बाय their महावत, उनके महावत के द्वारा। मीन्स हाथी अपने महावतों द्वारा नहलाए जाने और नदी में रगड़े जाने का आनंद लेते हैं। भैया महावत अगर नहला रहा है तो उसे रगड़ रगड़ करके नहा नहलाता है ना। महावत मीन्स जो उसको जो है हाथी पे बैठता है, जो हाथी पे बैठता है अगर उसको नहला रहा है, कैसे उसे रगड़ रगड़ नहलाएगा ना, उसी को बात को कह रहे हैं। एलिफेंट्स एंजॉय मीन्स हाथियां क्या करती हैं, एंजॉय करती हैं, आनंद लेती हैं। बीइंग बाथड मीन्स नहाए जाने का आनंद लेती हैं। एंड स्क्रब्ड और रगड़े जाने का आनंद लेती हैं। इन दी रिवर मीन्स नदी के, बाय their महावत मीन्स उनके महावत के द्वारा। मीन्स हाथी अपने महावतों द्वारा नहलाए जाने का और नदी में रगड़े जाने का क्या लेते हैं, आनंद लेते हैं। तो प्यारे बच्चों ये तो आपका तीसरा पैराग्राफ था। अब हम लोग चलते हैं चौथे पैराग्राफ पर। और चौथे पैराग्राफ पे चलने से पहले एक ही बात कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-10 के सभी बच्चों तक वीडियो पहुंच जाना चाहिए, ये आपकी जिम्मेदारी है। आपके कोचिंग के, स्कूल के, कहीं के भी साथी आ रहा हूँ, सभी बच्चों तो सभी बच्चों से इस चैनल के बारे में बताओगे कि Diamond Academic Classes पे आपकी सारी क्लासें हो रही हैं, आप सभी बच्चों को बताओगे इस बात को, ठीक है, जिससे सभी बच्चों का टाइमली सिलेबस कंप्लीट हो सके, सभी बच्चों का कुछ ना कुछ भला हो सके। चलते हैं प्यारे बच्चे चौथे पैराग्राफ पे चलते हैं। चौथा पैराग्राफ क्या है, दी मोस्ट लेड बैक। आप ध्यान देना, इस बात को समझने की कोशिश करना। दी मोस्ट, मोस्ट मीन्स होता है सबसे अधिक, लेड बैक मीन्स होता है आलसी, सबसे अधिक आलसी इंडिविजुअल्स मीन्स हो जाएगा व्यक्ति, सबसे अत्यधिक आलसी व्यक्ति। अब आगे देख, आगे देखते हैं सबसे अत्यधिक आलसी व्यक्ति के बारे में कौन सी बात हो रही है, उसे आगे देखते हैं। सबसे अत्यधिक आलसी व्यक्ति बीकम कन्वर्ट्स, वह परिवर्तित हो जाता है to the life of high energy, means एकदम उच्च जो है शक्तिशाली एनर्जी में शक्ति वाली जीवन जीने के लिए। एडवेंचर विथ रिवर राफ्टिंग, और कौन सा जीवन जिएगा, साहसिक कार्य करने का, with river rafting. River rafting प्यारे बच्चों शब्द आया है, राफ्टिंग मीन्स होता है आपका जल क्रीड़ा, जल क्रीड़ा करने के लिए, जल क्रीड़ा, जल क्रीड़ा करने के लिए वह क्या होता है, तैयार हो जाता है। कैनोइंग, कैनोइंग मीन्स होता है सिंपल सी बात नाव से चलना, मीन्स कैनोइंग मीन्स होता है नाव खेना। एंड रैपलिंग, रैपलिंग मीन्स होता है ऊंची चट्टानों से नीचे उतरना। रैपलिंग क्या होता है, ऊंची चट्टानों से नीचे उतरना। एंड रॉक क्लाइंबिंग, क्लाइंबिंग और चट्टानों पर चढ़ना। एंड माउंटेन बाइकिंग और पहाड़ों पर मोटरसाइकिल चलाने। इन जैसे साहसिक कार्यों को करने का वह क्या बन जाता है, आदी बन जाता है। मीन्स यहाँ का सबसे आलसी व्यक्ति भी the most laid back individual, यहाँ का सबसे आलसी रहने वाला व्यक्ति भी क्या करने लगता है, क्या करने, convert to the life of high energy adventure, means अत्यधिक साहसी काम करने लगता है। विद the With the river rafting, अत्यधिक साहसी काम किसमें करेगा, जल क्रीड़ा, जल क्रीड़ा करने में, कैनोइंग मीन्स जो है लंबी नाव खेने में, रैपेलिंग मीन्स जो होता है ऊंची चट्टानों से नीचे उतरने में, रॉक क्लाइंबिंग मीन्स होता है चट्टानों पर चढ़ने में, एंड माउंटेन बाइकिंग मीन्स होता है पहाड़ों पर मोटी मोटरसाइकिल चलाने जैसे साहसिक काम करने वाले बन जाते हैं। मीन्स यहाँ के आलसी लोग भी क्या करने, क्या करने वाले हो जाते हैं, यहाँ के आलसी लोग भी क्या करने लगते हैं, जो है नदी में जल क्रीड़ा करने लगते हैं, लंबी नाव खेने वाले हो जाते हैं, ऊंची चट्टानों से नीचे नीचे उतरने वाले हो जाते हैं, चट्टानों पर चढ़ने वाले हो जाते हैं और पहाड़ों पर मोटरसाइकिल चलाने वाले जैसे साहसिक काम करने वाले लोग बन जाते हैं। आगे चलते हैं, numerous walking trails, numerous means होता है असंख्य, न्यूमरस मीन्स होता है असंख्य, वॉकिंग ट्रेल्स मीन्स चलने के लिए, ट्रेल मीन्स होता है पगडंडियां, वॉकिंग ट्रेल्स मीन्स होता है पगडंडियां, मीन्स असंख्य पगडंडियां इन this region means इस क्षेत्र में are a favourite with trekkers, means trekker means होता है पैदल लंबी यात्रा चलने वाले, मीन्स पैदल लंबी यात्रा चलने वाले लोगों का प्रिय होता है। ध्यान देना, न्यूमरस वॉकिंग ट्रेल्स मीन्स असंख्य पगडंडियां, इन this region means इस क्षेत्र में, आर फेवरेट मीन्स पसंदीदा होता था, विथ ट्रेकर्स मीन्स जो पैदल लंबी यात्रा करने वाले लोग होते थे उनका जो है ट्रेकर मीन्स होता है पैदल लंबी यात्रा करने वाले, पैदल लंबी यात्रा करने वाले लोगों का ये असंख्य पगडंडियां क्या होता था, फेवरेट होता था, मीन्स पसंदीदा होता था। आगे चलते हैं, बर्ड्स मीन्स चिड़िया, बीज। आगे चलते हैं, एक मिनट, ये देखिए यहाँ के लोग हैं, ये इस प्रकार से लोग होते हैं। आगे है बर्ड्स मीन्स चिड़िया, बीज, बीज मीन्स क्या होता है प्यारे बच्चे, बीज, बीज मीन्स मधुमक्खी, मीन्स चिड़िया, मधुमक्खियां, बटरफ्लाइज, बटरफ्लाई फ्लाई मीन्स होता है तितलियां, बटरफ्लाई मीन्स होता है तितलियां, मीन्स क्या हो गई, चिड़िया हो गई, मधुमक्खियां हो गई, तितलियां हो गई। Are there to give you company, ये आपका साथ देती थी, अर्थात ये आपके साथ साथ पगडंडी पे चल रहे हो, गांव वाले रास्ते में चलोगे तो वहां पर आपको तितलियां भी मिल जाएंगी, चिड़ियां भी मिल जाएंगी, ठीक है, और मधुमक्खियां भी मिल जाएंगी। तो वही करा है, birds, bees, butterflies are there to give you company, company means होता है साथ, ये वहां पर आपको, वहां पर आपको साथ देने के लिए पक्षी, मधुमक्खियां और तितलियां होती हैं। आगे चलते हैं, आगे क्या है, मालाबार स्क्वायरल, स्क्वायरल्स। अब एक जो है स्क्वायरल की बात हो रही है, मीन्स मालाबार की गिलहरियां, मालाबार स्क्वायरल्स मीन्स मालाबार की गिलहरियां। लंगूर मीन्स लंगूर जानते हो, ने आपको बता दिया, एक जो है बानर की प्रजाति है langur. And slender, slender means प्यारे बच्चे होता है दुबला पतला, स्लेंडर मीन्स होता है दुबला पतला। लोरिस एक पक्षी का नाम है, दुबला पतला लोरिस पक्षी। कीप रखते हैं आवाजफुल आईज मीन्स एक नगर, निगरानी की नजरें रखते हैं from the tree canopy means पेड़ों की छतरी में से। पेड़ों की छतरी हमने आपको बताया, पेड़ों की कैनोपी क्या होता है, जो पेड़ की जड़ को छोड़ करके, जड़ को छोड़ करके ऊपर से जहां शाखाएं निकलती हैं, चारों तरफ शाखाएं जब निकल जाती हैं तो छा लेती हैं चारों तरफ ना, तो उसी को कैनोपी बोलते हैं। तो क्या करते हैं ये लोग कि slender loris keep a watchful eyes, एक नज़र पूर्वक जो है आंख रखती थी from the tree canopy means पेड़ों की कैनोपी से, पेड़ों की छतरियों में से। तो सिंपल सी बात हो गया, क्या हो गया, मालाबार की गिलहरियां, मैकाक, लंगूर और दुबला लोरी पक्षी पेड़ों की छतरी में से ध्यानपूर्वक चौकसी, चौकसी भरी नजर रखते थे। I do रखते थे नहीं रखते हैं। I do however, लेकिन फिर भी मैं prefer to step aside, step aside means होता है दूर रहना, मैं स्टेप असाइड मीन्स दूर रहता हूँ। Aside for the wild elephants, किससे दूर रहता हूँ, जंगली हाथियों से मैं बचना या दूर रहना पसंद करता हूँ। मीन्स फिर भी मैं जंगली हाथियों से दूर रहना क्या करता हूँ, पसंद करता हूँ, अर्थात मैं जंगली हाथियों के पास में नहीं जाता हूँ। ये कौन कह रहा है जंगली हाथियों के पास में नहीं जाता हूँ, ये राइटर कह रहा है। ठीक है, आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, अंतिम जो है पैराग्राफ पे चलते हैं, देखते हैं अंतिम पैराग्राफ क्या है। पाँच दस मिनट की क्लास और बची है, आज की क्लास फिर आज का अपन कंप्लीट करेंगे। आगे क्या है, The climb to the Brahmagiri hills brings you into a panoramic view of the entire misty landscape, landscape of Coorg. ध्यान देना, The climb is चढ़ान ऑफ ब्रह्मगिरी हिल्स, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों पर चढ़ान brings you into a panoramic view. Panoramic means होता है प्यारे बच्चों विशाल, विशाल दृश्य दिखाता है। ऑफ the entire means संपूर्ण, मिस्टी मीन्स धुंधले, लैंडस्केप मीन्स जमीन का, ऑफ Coorg मीन्स Coorg के, मीन्स ब्रह्म, ब्रह्मगिरी पहाड़ियों पर चढ़ने से Coorg की धुंध से, धुंध से पूर्ण धरती का क्या देखा जा सकता था, विशाल धरती का नज़ारा देखा जा सकता था। पैनोरमिक क्या होता है, विशाल होता है, विशाल धरती का क्या किया जा सकता था, नज़ारा देखा जा सकता था। मीन्स ब्रह्म, ब्रह्मगिरी पहाड़ियों पे चढ़ने से Coorg की धुंधली से, धुंधल, मीन्स धुंधले से पूर्ण, मीन्स जो अंधेरा था, धुंधलापन था, उससे पूर्ण धरती का नज़ारा, विशाल धरती का नज़ारा क्या किया जा सकता था, देखा जा सकता है, देखा जा सकता है, क्योंकि ये प्रेजेंट की सारी बातें किया है। ठीक है, आगे है, आगे क्या है, A walk across the rope bridge leads to, to the 64 acre island of Nisargadhama. ध्यान देना, अब यहां पर चलते हैं, यहां पर क्या दिया हुआ है, हाँ यहां पर है रस्सियों के पुल पर चलकर चौसठ एकड़ का निसार गधामा, निसार गधा, निसार।
निसार्ग निसार्गधामा टापू आता है। मीन्स यहाँ से रस्सियों के पुल से जब हम चलते हैं, a walk across the rope bridge means रस्सियों के पुल से जो हम चलते हैं, लीड्स यह हमें ले जाता है 64 एकड़ आइसलैंड मीन्स चौंसठ चौंसठ एकड़ के द्वीप के पास लेके जाता है निसार्ग धाना धामा, जिस द्वीप का नाम क्या है, निसार्ग धामा द्वीप है। मीन्स यहाँ पर रस्सियों के पुल पर चौंसठ चौंसठ एकड़ की चौंसठ एकड़ की दूरी तय करने पर के बाद यह हमें कहाँ ले जाता है, द्वीप निसार्गधामा की तरफ ले जाता है। आइसलैंड मीन्स होता है द्वीप, निसार्गधामा एक प्लेस का स्थान है, इस द्वीप की तरफ लेके जाता है। सिंपल सी बात हम है कि हम रस्सियों के पुल से गुजरेंगे और कितने किलोमीटर, 64 एकड़, एकड़ एकड़ मीन्स चौंसठ, रस्सियों के पुल पर चौंसठ एकड़ की चौंसठ एकड़ की दूरी तय करने के बाद वह हमें कहाँ ले के जाता है, द्वीप निसार्ग निसार्गधामा द्वीप के पास लेके जाता है। Running in into Buddhist monks from India's last largest Tibetan settlement at nearby, क्या है नियर बाई, आगे क्या दिया हुआ है, Bylakuppe, nearby Bylakuppe is a bonus, bonus means होता है फ्री में, ध्यान देना। रनिंग इनटू बुद्धिस्ट मंक्स, आप ध्यान देना, रनिंग इनटू बुद्धिस्ट मंक, यहाँ पर बौद्ध भिक्षुओं भिक्षु का भिक्षु भी रहते हैं। From India's largest Tibetan settlement means Tibet वाले क्षेत्र में, at nearby Bylakuppe means Bylakuppe के आसपास। आप ध्यान देना, बिलाकूपे के आसपास भारत की सबसे बड़ी तिब्बतों तिब्बती लोगों की बस्ती, तिब्बती लोगों तिब्बती लोग ज़्यादा बौद्ध होते हैं और बौद्ध भिक्षुओं से मिलने का अलग ही फायदा मिल जाता था। ध्यान देना, फिर से समझना आगे, running into Buddhist monks from India's largest Tibetan settlement means यहाँ पर तिब्बत के अत्यधिक भिक्षु बौद्ध भिक्षु लोग रहते थे। एट नियर बाई बिलाकूपे, बिलाकूपे के नज़दीक मीन्स बिलाकूपे के नज़दीक भारत की सबसे बड़ी तिब्बती लोगों की बस्ती रहती थी। Is a bonus, जो बस्ती रहती थी हमें, और जो है यहाँ, और यहाँ पर कौन रहता था, यहाँ पर बौद्ध भिक्षु भी रहते थे, जिसका हमें जो है बोनस के रूप में मीन्स फायदा मिल जाता था, मीन्स फ्री में उसका फायदा मिल जाता था। आगे चलते हैं, आगे है दी मंक्स इन रेड, जो वहाँ पर बौद्ध भिक्षु रहते थे, जो भिक्षु रहते थे इन रेड, वह लाल कपड़े पहने रहते थे। आचर, आचर मीन्स होता है गिरुआ, वह लाल और गिरवे कपड़े पहने रहते थे। येलो रॉब्स, और कैसे पहनते थे, पीले कपड़े पहनते थे। मीन्स वहां पर जो बौद्ध भिक्षु थे वे कैसे कपड़े पहनते थे, वे कपड़े पहनते थे, रेड मीन्स लाल, ऑकर मीन्स गिरगुआ एंड येलो मीन्स जो है पीले कपड़े में रहते थे। Are amongst many surprises that wait to be discovered by visitors searching for the heart and soul of India right here in Coorg. आप ध्यान देना, मीन्स वहां पर लाल गेरुए और पीले कपड़े पहने हुए भिक्षु भिक्षुक अनेकों अजूबों में से एक हैं। यही दिया हुआ है, amongst the many surprises means अजू अनेक अनोखे सरप्राइज, अनेक सरप्राइजों में से एक हैं जो उन यात्रियों के द्वारा उन यात्रियों के द्वारा पाए जाने का इंतजार करते हैं। Are amongst the among the many surprises that wait to be discovered means जो इंतजार करते हैं खो, uh, खोजे जाने का, आप मैनी विजिटर्स मीन्स बहुत आगंतुकों के द्वारा, जो बहुत आगंतुकों के द्वारा खोजे जाने का इंतजार करते हैं। For the heart and soul of India right here in Coorg, क्योंकि जो है भारत के दिल और आत्मा को ठीक यहाँ Coorg में तलाशते हैं। Means for the heart and soul of India right here in Coorg means वे भारत के दिल और आत्मा को यहाँ पर क्या करते हैं, Coorg में क्या करते हैं, तलाशते हैं। इसलिए वे बौद्ध भिक्षुओं को भी वहाँ पर मिल जाते हैं, उनसे बातें करते हैं, तो सारी चीज़ें होती हैं। मीन्स क्या हो गया इसका पूरे कर देखो, लाल गिरवे और पीले कपड़े पहने हुए भिक्षुक अनेकों अजूबों में से एक हैं जो उन यात्रियों के द्वारा पाए जाने का इंतजार करते हैं या खोजे जाने का इंतजार करते हैं जो भारत के दिल और आत्मा को ठीक यहाँ Coorg में तलाशते हैं। तो प्यारे बच्चे ये इसका अर्थ हो गया the monks in red ochre yellow robes means जो वहाँ के मंक्स हैं, जो भिक्षुक हैं, वे लाल पीले और गिरवे कपड़े पहने हुए होते हैं। Are among the many surprises, वे जो है अनेकों अजूबों में से एक हैं, अनेकों आश्चर्य में से एक हैं। टू बी वेट मीन्स इंतजार करते हैं, टू बी डिस्कवर्ड मीन्स खोजे जाने का, बाय विजिटर्स मीन्स आगंतुकों का, searching for the heart and soul of India right here in Coorg, जो भारत के दिल और आत्मा को ठीक यहाँ Coorg में तलाशने आते हैं, वह उन यात्रियों को द्वारा खोए जाने खोजे जाने का क्या करते रहते हैं, इंतजार करते रहते हैं। ये साधु संतों की बात हो रही है प्यारे बच्चों। तो ये आपका चैप्टर था Glimpses of India का जो सेकंड पार्ट था, पार्ट था Coorg का हिंदी एक्सप्लेनेशन था। प्यारे बच्चे ये चैप्टर टफ था, हमने आपको पहले ही बताया था ये चैप्टर टफ था। दो तीन बार इसे पढ़ोगे, प्रत्येक वर्ड मीनिंग को पढ़ोगे, सारी वर्ड मीनिंग आपकी तैयार हो जाएगी, तब आपका ये वाला पार्ट अच्छे से तैयार होगा, नहीं तो काफ़ी कंफ्यूजन इसमें आपको प्यारे बच्चों मिलेगा। तो इसलिए इस चैप्टर को दो तीन बार पढ़ना और हर वर्ड मीनिंग को पहले क्लियर कर लेना, जो वर्ड मीनिंग हम पढ़ाते समय बताए हैं उस वर्ड मीनिंग को क्लियर कर लेना, तब आपका ए वाला पार्ट अच्छे से आपको समझ में आएगा। एक बार में तो अगर कोई बच्चा एक बार में समझ ले तो मुझे मैसेज करना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि सर मुझे एक ही बार में समझ में आ गया।
ठीक है, अगर आपको एक बार में ना समझ में आया तो दो तीन बार वीडियो को देखना, दो तीन बार इसकी वर्ड मीनिंग को देखना, आपको चीज़ें आराम से श्योर जो है अच्छे से समझ में आ जाएंगी। तो प्यारे बच्चों आज की क्लास यहीं समाप्त करेंगे और क्लास समाप्त करने से पहले एक ही बात कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-10 के सभी बच्चों में वीडियो को अवश्य शेयर करेंगे। और इसका जो तीसरा पार्ट है, मीन्स इसका जो थर्ड पार्ट है, पहला और दूसरा पार्ट का हिंदी एक्सप्लेनेशन हो गया, जो इसका तीसरा पार्ट है टी फ्रॉम असम, इसका तीसरा पार्ट है टी फ्रॉम असम, जो कल की क्लास में आपको इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। तो इस चैप्टर का Glimpses of India का तीनों जो है पार्ट का हिंदी एक्सप्लेनेशन फिर हो जाएगा। और यदि आपका पू-, पीछे का कुछ भी छूटा हो तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के चेक करके पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। तो आज की क्लास समाप्त करते हैं कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ। कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं ये जिंदगी तुझसे, बस मेरा अगला कदम पिछले से बेहतरीन हो। प्यारे बच्चों आप ये हमेशा करने की कोशिश करें, आज जितना बेहतर कर रहे हैं कल उससे बेहतर करने की हमेशा कोशिश करें। इसीलिए बेहतरीन सी लाइन है, कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है ज़िंदगी तुझसे, बस मेरा अगला कदम पिछले कदम से बेहतरीन होना चाहिए। तो प्यारे बच्चों ये आपका लक्ष्य होना चाहिए, आप जितना आज बेहतर करो उससे बेहतर कल होना चाहिए, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो इन्हीं बेहतरीन शब्दों के साथ आज की क्लास समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगली क्लास में मिलते हैं। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। लव you all प्यारे बच्चों।